bahu ne bnaye sautan के लिए pakvan. घर के बाहर Shakuntala अपनी बेटी की सास से बात करते हुए, ललिता बहन, मेरी बेटी का ध्यान रखना, इसे अपनी बेटी की तरह समझना, बहुत सीधी है मेरी बेटी, आपकी सारी बात मानेगी। अरे Shakuntala, तू परेशान क्यों होती है, चिंता मत कर, तेरी बेटी मेरे घर में बहुत खुश रहेगी। बेटी, तू जानती है ना कि गरीबी में जूझ कर मैंने तेरी शादी Shakuntala के बेटे से करवाई है। बेटी, मेरी परवरिश का मान रखकर अपने ससुराल में सबके साथ अच्छे से रहना, आपसे तेरा ससुराल ही तेरा घर है। प्रिया रोते हुए अपनी माँ को गले से लगा लेती है। माँ, मुझे आपकी बहुत याद आएगी, आपके बिना मैं कैसे रहूंगी। Shakuntala अपनी बेटी को समझाकर उसके ससुराल के लिए उसे विदा कर देती है। ललिता जब उसे अपने घर में लेकर आती है तो उसका बहुत अच्छे से गृह प्रवेश करती है। आओ बहू, इस घर में तुम्हारा स्वागत है। लाल थाली में आलती में पैर छापते हुए प्रिया अपने ससुराल में आ जाती है। अगले दिन से ही प्रिया अपनी ससुराल की सभी जिम्मेदारियों को अच्छे से संभालती है। उसकी सास ललिता उससे बहुत खुश होती है, वहीं उसका पति भी। कुछ दिनों के बाद से ललिता अपने पड़ोस में औरतों से अपनी बहू की खूब तारीफ करना शुरू कर देती है। अरे बहुत सीधी है मेरी बहू, बिल्कुल गाय की तरह, और पता है घर की जिम्मेदारियों को तो आते ही संभाल लिया। बस जल्दी से एक पोता और मेरी गोद में दे दे तो मेरी जिंदगी सफल हो जाए। अरे जब बहू इतनी अच्छी है तो पोता भी जल्दी ही मिल जाएगा। तेरी किस्मत तो खुल गई ललिता, बहुत भाग्य से मिलती हैं ऐसी बहुएं जो घर को संभाल लें, वरना आजकल की बहुएं तो शादी करके ही अलग हो जाती हैं। सही कहा बहन तुमने, अब मेरी वाली बहू को ही देख लो, शादी के एक हफ्ते बाद ही मेरे बेटे को लेकर अलग रहने लगी। अब मैं किसके सामने अपने दुख बताऊं? खैर जो भी है, भगवान करे तेरी बहू हमेशा ऐसे ही बनी रहे। ललिता को अपनी बहू पर बहुत गर्व था। ऐसे ही चार साल गुजर जाते हैं। ललिता की बहू की शादी को चार साल हो गए थे, लेकिन अभी तक वो प्रेग्नेंट नहीं हो पाई। जहां तो शादी से पहले ललिता और उसका बेटा दोनों प्रिया से बहुत खुश थे, लेकिन शादी के चार साल बाद अब प्रिया को रोजाना अपनी ससुराल में अपनी सास और पति के ताने सुनने पड़ते हैं। क्या हुआ बहू, कैसे ढीली ढीली सी हो रही है? तबीयत तो ठीक है ना? कोई खुशखबरी की बात हो तो जल्दी से बता देना मुझे। ऐसी कोई बात नहीं है माँ जी, बस थोड़ा सा सर दर्द है। कभी सर दर्द, कभी बदन दर्द, तो कभी तुझे चक्कर आते हैं। अरे जो दर्द होना चाहिए वो दर्द तो तेरे होता ही नहीं। क्या कहना चाहती हूँ माँ जी, समझ नहीं आया। अरे साफ साफ तो बोल रही हूँ तुझे, बस यही कह रही हूँ कि तेरी शादी को चार साल हो गए हैं और अभी तक मैंने पोते की शक्ल नहीं देखी। कब दे रही है मुझे पोता? माँ जी, ये तो भगवान के हाथ में है, जब मेरे नसीब में होगा तो मुझे मिल जाएगा। ये सुनकर ललिता मुंह बना लेती है और वहां से चली जाती है। इसी के साथ अयान भी प्रिया से उखड़ा उखड़ा रहने लगा था।
प्रिया, प्रिया, कहाँ हो तुम? मेरा सामान कहाँ है? कपड़े नहीं मिल रहे, टाई नहीं मिल रही, मेरा वॉलेट तक नहीं मिला, और मैंने यहाँ कल रात को एक फ़ाइल रखी थी, वो भी दिखाई नहीं दे रही है। अरे तुम मेरी चीज़ों को हाथ क्यों लगाती हो?
ये सुनकर प्रिया अलमारी खोलती है, उसमें से कपड़े, टाई वगैरह, वॉलेट और फ़ाइल भी निकालकर बिस्तर पर रखकर कहती है, आपका सामान इधर उधर दिख रहा था, इसीलिए मैंने संभाल कर रख दिया था। अयान प्रिया से अपना सामान लेकर ऑफ़िस के लिए रेडी होता है और बिना ब्रेकफास्ट के निकल जाता है। ब्रेकफास्ट वो ऑफ़िस में अपनी एक ऑफ़िस की लड़की प्रियंका के साथ ही करता है, जिसे वो बहुत पसंद करता था और देखते ही देखते वो उससे प्यार करने लगता है। वहीं प्रियंका भी उसे पसंद करती थी। इस तरह दोनों का रिश्ता आगे बढ़ता है और फिर एक दिन, क्या हुआ, आज तुम्हारा मूड क्यों ऑफ़ है?
शादी के चार साल हो गए हैं और अभी तक मेरी पत्नी को कोई बच्चा ही नहीं हुआ। मैं तो तंग आ गया हूँ इस रिश्ते से। पता नहीं कैसी बांझ मेरे पल्ले पड़ गई।
प्रियंका उसके हाथ पर हाथ रखकर कहती है, मुझे तुम्हें कुछ बताना है, दरअसल मैं तुम्हारे बच्चे की माँ बनने वाली हूँ। ये सुनकर अयान बहुत खुश होता है।
ये तो बहुत अच्छी बात है। चलो हम दोनों शादी कर लेते हैं। वैसे भी अब मैं अपनी बांझ पत्नी के साथ और नहीं रहना चाहता।
हाँ, मैं भी तुमसे शादी करना चाहती हूँ। अयान बिना अपनी माँ से सलाह किए और बिना अपनी पत्नी को बताए प्रियंका से मंदिर में जाकर शादी कर लेता है। इधर प्रिया टीवी में सीरियल देखते हुए अपने पति के ख्यालों में खोई होती है। तभी सीरियल में एक औरत अपनी सहेली से कहती है, स्वरागिनी, पति का दिल उसके पेट से जुड़ा होता है, तुम उसके लिए अच्छा खाना बनाओ, उसके दिल में तुम्हारे लिए जगह जरूर बनेगी। आजकल अयान जी भी मुझसे थोड़े बहुत उखड़े रहते हैं, आज मैं उनकी पसंद का सब कुछ बनाऊँगी, शायद वो भी खुश हो जाए। प्रिया ऐसा सोचकर उस दिन अपने पति के लिए उसकी पसंद का बहुत सारा खाना बनाती है और खाने की टेबल पर लगा देती है। उस वक्त अयान प्रियंका से शादी करके उसे अपने साथ अपने घर ले आता है। अयान बेटा, ये सब क्या है? ये लड़की कौन है?
माँ, ये प्रियंका है, जिसे मैं बहुत प्यार करता हूँ। मैंने इससे शादी कर ली है क्योंकि ये मेरे बच्चे की माँ बनने वाली है।
ये सुनकर ललिता बहुत खुश होती है, लेकिन ये सुनते ही प्रिया के पैरों तले जमीन खिसक जाती है। आप ये क्या बोल रही हो? मुझे बिना बताए आपने दूसरी शादी कर ली? आखिर मेरे प्यार में ऐसी क्या कमी रह गई थी जो आपने मेरे सामने मेरी सौतन हिलाकर खड़ी कर दी?
कमी ही कमी है। चार साल से एक संतान पैदा नहीं कर पाई तुम, और प्रियंका कुछ दिनों में गर्भवती हो गई। अब वही मेरी पत्नी है, क्योंकि वो मेरे बच्चे को जन्म देने वाली है। अब एक काम करो, तुम इस घर को छोड़कर यहाँ से चली जाओ।
प्रिया रोने लगी। नहीं अयान जी, मुझे इस घर से मत निकालिए, मैं कहाँ जाऊंगी, मेरा घर तो यही है। तभी प्रियंका कहती है, मुझे बहुत अच्छे खाने की खुशबू आ रही है, बहुत जोरों से भूख लगी है। तभी अयान और प्रियंका की नजर खाने की टेबल पर पड़ती है।
लगता है हमारे स्वागत के लिए कई सारे पकवान बनाकर रखे हैं। और सुनो प्रिया, अगर तुम्हें इस घर में रहना है तो तुम्हें मेरी सारी बात माननी होगी। चलो मेरी नई पत्नी को खाना परोसो।
अयान के कहने पर प्रिया अपनी सौतन को तरह तरह के पकवान परोसती है और अपने पति को भी। दोनों पेट भर कर खाना खाते हैं। उस दिन के बाद से अयान प्रिया को प्रियंका के अच्छे और हेल्दी खाने की ज़िम्मेदारी देता है, जिसके बाद प्रियंका दिन भर अपनी सौतन के लिए तरह तरह के पकवान बनाती। कभी उसे अलग अलग तरह से जूस देती तो कभी उसके लिए साउथ इंडियन तो कभी नॉर्थ इंडियन टेस्टी खाना बनाती। ऐसे ही एक दिन प्रिया प्रियंका के लिए खाना लेकर जाती है तो कमरे के बाहर से सुनती है कि प्रियंका फोन पर किसी लड़के से बात करने लगती है, जिसके बारे में अयान को पता तो चल जाता है, लेकिन वो कुछ कह नहीं पाता। बस करो, इतनी तारीफ़ मत करो। सच में मैं तुम्हें इतनी पसंद आई। ओ गॉड, अब तो तुझसे मिलना ही पड़ेगा। ये सब अयान कमरे से बाहर खड़ा सुन लेता है।
किससे बात कर रही हो तुम? किससे मिलने वाली हो?
ये पूछने वाली तुम कौन होते हो? मेरी ज़िंदगी है, मैं जैसे चाहूँ उससे मिल सकती हूँ। मुझ पर नज़र रखना बंद करो। तभी प्रिया कमरे में आती है और कहती है, मैंने पालक पनीर की सब्ज़ी के साथ पराठे बनाए हैं, हरी चटनी के साथ, जो आपकी सेहत के लिए अच्छे हैं, खा लीजिए। आज मैं बाहर से खाना खाऊँगी, ये फालतू का खाना मुझे नहीं खाना। बाहर के खाने से बच्चे की सेहत पर असर पड़ सकता है, आपको बाहर का खाना नहीं खाना चाहिए। मुझे जवाब देने वाली तुम होती कौन हो? जैसा कहा है वैसा करो, वरना। वो ऐसा कहकर प्रिया के ऊपर हाथ उठाने लगती है, लेकिन तभी अयान बीच में आकर हाथ रोक लेता है।
प्रिया ने तुम्हारे भले के लिए कहा है, इसमें उसकी कोई गलती नहीं है, जो तुम उसके ऊपर हाथ उठा रही हो। मैंने ही उसे तुम्हारा ध्यान रखने के लिए कहा है।
प्रियंका ये सब सुनकर मुँह बनाकर वहाँ से चली जाती है और अयान को अब सब समझ आ जाता है कि जो केयर, जो प्यार उसे उसकी पहली पत्नी से मिला, वो उसे प्रियंका से कभी नहीं मिलने वाला था। लेकिन अब वो अपने इस फैसले पर मजबूर था क्योंकि उसे अपना बच्चा चाहिए था। ऐसे ही देखते ही देखते नौ महीने बीत जाते हैं और प्रियंका एक बहुत सुंदर और प्यारे से बच्चे को जन्म देती है। लेकिन बेटा पैदा करते ही वो उसे सबसे पहले प्रिया की गोद में देती है। इस बच्चे पर सबसे पहला तुम्हारा अधिकार है, क्योंकि तुमने जिस तरह मेरी देखरेख की है शायद ही कोई करता। सौतन होने के बाद भी रोजाना बढ़िया बढ़िया पकवान बनाकर तुमने मुझे खिलाए ताकि बच्चा हमेशा स्वस्थ बना रहे। मैंने तुम दोनों पति पत्नी के बीच में आकर बहुत बड़ी गलती की है, लेकिन जाने से पहले मैं तुम्हें ये बच्चा देना चाहती हूँ। ये तुम्हारी अमानत है, इसका ख्याल रखना। मैं अपनी जिंदगी अपने हिसाब से जीना चाहती हूँ। ऐसा कहकर वो वहाँ से चली जाती है। प्रियंका के जाने से प्रिया को उसके जाने का दुख तो होता है, लेकिन प्रियंका प्रिया के परिवार को पूरा करके चली जाती है। अब प्रिया अपने पति और बच्चे के साथ खुशी खुशी रहने लगती है।